बच्चों, आज हम लोग inscription of udayaditya, जो एक परमार राजा थे, उनके इंस्क्रिप्शंस पर आज हम लोग बात करेंगे। परमार वंश के यूँ तो बहुत सारे शासक यशस्वी हुए हैं, जिसमें भोज का नाम सबसे ऊपर है, लेकिन हम लोगों को इन जो सिलेबस है उसमें udayaditya के इंस्क्रिप्शंस दिए हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इंस्क्रिप्शंस है, तो हम लोग परमार परमार शासक udayaditya के इंस्क्रिप्शंस को देखेंगे। udayaditya जिसका कि रूल जो था वो 1070 से 1086 के बीच में था। और इसमें शुरू करने से पहले मैंने एक लिस्ट बना दी है कि कौन-कौन से इंस्क्रिप्शंस जो हैं हम हम इसमें डील करने वाले हैं। सबसे पहले <clears throat> उनकी एक लिस्ट देख लें, फिर क्रम से एक एक के बारे में थोड़ा-थोड़ा शॉर्ट में बताएँगे क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी सारे inscription udayaditya के प्राप्त हुए हैं। <clears throat> पहला है Neelkantheshwar temple stone piece inscription, Hindi में इसको कहेंगे नीलकंठेश्वर मंदिर का प्रस्तर खंड अभिलेख। ये डेट दी हुई है ग्यारह सौ सोलह, ग्यारह सोलह विक्रम संवत। देखिए बच्चों, डेट में हमेशा ध्यान रखिएगा, या तो अपनी जो कॉमन एरा चल रही है इस तरह से दीजिए या विक्रम संवत दीजिए। जो अभिलेख में है वो विक्रम संवत है, इसलिए मैंने कोशिश करी है कि सारे अभिलेखों को विक्रम संवत के हिसाब से ही बताऊँ। इसी प्रकार से नीलकंठेश्वर मंदिर के तीन अभिलेख आप ऊपर से देख रहे हैं, ये तीनों नीलकंठेश्वर मंदिर के, इवन ये चौथा भी है, पर ये तीन तो नाम से ही नीलकंठेश्वर मंदिर के <clears throat> जाने जाते हैं। अब इनका अंतर कैसे करेंगे, पहले वाले में देखिए डेट दिख रही है ग्यारह सोलह, <clears throat> दूसरे वाला जो है अर्ली है और विदाउट डेट है, <clears throat> तीसरा जो है लेटर है और विदाउट डेट है। तो उसके अंदर क्या-क्या है ये भी हम लोग जब पढ़ेंगे तो उसको और डिटेल में समझ लेंगे। तो ये पहला हो गया नीलकंठेश्वर, फिर दूसरा है नीलकंठेश्वर टेम्पल स्टोन पीस, वही नाम नीलकंठेश्वर मंदिर का प्रस्तर खंड, <clears throat> लेकिन नीचे लिखिए पूर्वार्ध का और बिना तिथि का। इसको ही उदयपुर प्रशस्ति भी कहते हैं। कॉमनली ये वाला अभिलेख बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है udayaditya का। तीसरा है Neelkantheshwar temple stone piece inscription letter and without date, Neelkantheshwar मंदिर का प्रस्तर खंड अभिलेख बाद का और बिना तिथि का। फिर चौथा है Udayeshwar temple inscription stone inscription, ये डेटेड है ग्यारह सैंतीस Vikram Samvat. Goddess sculpture of Dhar, ये भी ग्यारह सैंतीस Vikram Samvat. Udayaditya temple stone inscription, ये विदाउट डेट है। कमेड़ पिलर inscription, ये विक्रम संवत ग्यारह चालीस बताता है। झालारपाटन स्टोन inscription Vikram Samvat ग्यारह तैंतालीस बताता है। शेरगढ़ inscription without date है। Mahakal temple inscription of Nagbandh stone inscription है ये भी, और ये भी विदाउट डेट है। इस तरह से मैंने दस प्रमुख, ये प्रमुख है, ताम्र अभिलेख इसमें एक भी नहीं आया, सारे स्टोन अभिलेख है।
और ये प्रमुख अभिलेख है udayaditya के। तो हम इनको अब डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन बच्चों बस बात वही है कि इसको हमको किस तरीके से पढ़ना, शॉर्ट में पढ़ना, हम सारी बातें नहीं कर पाएँगे लेकिन फिर भी मुख्य बातें सारी आ जाएँगी। तो पहला टेंपल, पहला inscription Nilkantheshwar stone piece inscription. It is dated and Udaipur, Udaipur and Nilkantheshwar temple is place where it is, where it found. देखिए विदिशा के पास एक उदयपुर नामक जगह है, वहाँ पर नीलकंठेश्वर मंदिर पाया गया और उसी के ये सारे अभिलेख उसी मंदिर प्रांगण में लगे हुए हैं। It is not very clear, main objective inscription is also not clear, ये बहुत स्पष्ट लिखा हुआ नहीं है और किस उद्देश्य से ये बनाया गया यह भी स्पष्ट नहीं दिख रहा। Achievements of udayaditya is given, केवल अचीवमेंट जो है udayaditya की जो उपलब्धियाँ हैं वो इसमें दी हुई हैं। It is also clear that when Bhoj was ruler, ruler udayaditya was Mandlik of Vidisha. बस ये लग रहा है कि भोज के समय में udayaditya यहाँ का मंडलाधिक या मांडलिक हुआ करता था। He was the best among the successor, so he got the throne. चूँकि वह सब में उचित सही था, इसलिए भोज के बाद उसको उत्तराधिकार मिलता है। दूसरा inscription देखिए, नीलकंठेश्वर टेम्पल inscription, जिसे उदयपुर प्रशस्ति भी कहा जाता है, जो सबसे महत्वपूर्ण अभिलेखों में आता है। It was also found in a same place and presenting in Gwalior, presently in Gwalior museum. ये पाया वहीं गया था लेकिन अभी ग्वालियर संग्रहालय में रखा हुआ है। Total dynasties and its origin is given in the inscription. सारे वंश हैं, उनके सारे वंशावलियों के डिस्क्रिप्शन है। It is said that this dynasty is origin from Purna, from Purana, पुराणों से उसकी उत्पत्ति की बात यहाँ पर करी गई है। All the Rudra और the rulers before udayaditya given in the inscription, even he has give to give the account of his elder brother Siddh, Siddharaj, Sindhuraj sorry. तो इसमें क्या है, सारे के सारे शासक दिए गए हैं और udayaditya अपने भाई तक का भी, छोटे भाई का भी वर्णन इसमें करता हुआ दिखता है। Also given in victories of Bhoj, lot of udayaditya praisal was given. इसमें भोज की जो है वो जो विजय हैं वो दिखाई देती हैं और udayaditya की जो प्रशंसा लिखी है वो भी हमको यहाँ पाई जाती है। The next one is Nilkantheshwar temple stone inscription. ये लेटर है और विदाउट डेट है। This inscription was later part of previous inscription, presently it is in the Gwalior museum. ये जो इसके पहले वाला अभिलेख बताया, ये इसका ऐसा लगता है कि बाद का हिस्सा है इसमें, ये भी इस समय ग्वालियर संग्रहालय में है। It is this 27 line inscription. The victory on Chedi ruler of Dahol is given. Dahol के चेदी शासक के ऊपर की गई विजय इसमें स्पष्ट दिखाई देती है। Some feudals of udayaditya were made this inscription. ऐसा लगता है कि udayaditya के किसी सामंत ने इसके निर्माण किया था। The detail of dynasty was also given. इसमें पूरे वंश के वर्णन भी दिए हुए हैं। The fourth one is Udayeshwar temple of udayaditya, ग्यारह सैंतीस विक्रम संवत का है और ये उदयेश्वर मंदिर में है। It is given on the Nilkantheshwar temple in Udaipur in Vidisha. ये वही नीलकंठेश्वर मंदिर के ही आसपास के प्रमाइसिस में काफ़ी सारे मिले हैं। कनिंघम ने इसको पहली बार रीड किया था। Detail of the dynasty is not given, पूरी डायनेस्टी का डिटेल इसमें नहीं दिया गया है। The written, the writer of this inscription is Mahipal. He wrote his name of temple Uday, Udayeshwar. वहाँ पर वो जो राइटर है इसका पूरा अभिलेख लिखने वाला वो महिपाल है और वो इसको उदयेश्वर मंदिर कह रहा है। इसके बाद है goddess sculpture of Dhar. It is, it is white stone made sculpture of a goddess. Two lines inscription is given in the pedestal. ये एक सफ़ेद मूर्ति बना हुआ प्रतिमा है और इसके पेडेस्टल पे, इसके पाद पीठिका पर दो लाइन का अभिलेख लिखा हुआ है। The lines are not very clear and seems incorrect. ये बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है और ऐसा लगता है कि गलती, व्याकरण संबंधी गलतियाँ भी दिखाई देती हैं। It is given that the sculpture made in the period of udayaditya, udayaditya के समय स्कल्पचर बना था। Brahma, Vishnu, Ganesh, Shiv are also given with them. इस स्कल्पचर के साइड में ये सारे भगवान भी बने हुए हैं। And next one is udayaditya से उदयपुर स्टोन inscription, udayaditya का उदयपुर प्रस्तर अभिलेख। Previous inscription number four is engraved with this inscription. जो प्रीवियस inscription नंबर चार udayaditya का था उसके साथ ये भी इनग्रेव हुआ है, ऐसा लगता है। Purpose of this inscription was to make a lake near the city. ऐसा लगता है कि उदयपुर सिटी के पास किसी झील के खुदाए जाने का पर्पस है इसको बनाने का। It was also written by Mahipal, ये भी महिपाल के द्वारा लिखा है। और dynasty was not given in this inscription, इसमें डायनेस्टी नहीं दी गई है। The next one is Kamed inscription. Kamed is a village in the Ujjain where this inscription found in agriculture land. Kamed Ujjain Agra road पर स्थित एक गांव है जहां पर आ, एक खेत में खेती के दौरान ये inscription मिलता है। ये एट लाइन का है। In this inscription the son of udayaditya donate some land for Akshay Deepak. इस inscription में जो इसका udayaditya का बेटा है नरवर्मन, वो आ, कुछ डोनेशंस देता है अक्षय दीपक जलाने के लिए। Garuda symbol of Parmar is given on this inscription. हाथ जोड़े हुए जो गरुड़ का inscription है, जो सिंबल है वो इसमें दिया हुआ है। Two places Radha रा, Rath Ghatika Rath Ghatika and Dhavali are given. आसपास के धवली से ढबोल और घटिका से घटिया का अनुमान लगाया जाता है। ये दो प्लेसेस के नाम भी इस कमेड inscription में दिए हैं। संभवतः नरवर्मन का पुत्र बीमार था और उसको लंबी आयु के लिए ये अखंड दीपक जलवाने के लिए ये स्टोन बना था, ये inscription बना था। Next one is Jhalrapatan stone inscription. It was found in Jhalrapatan by Bhandarkar. Jhalrapatan Rajasthan में भंडारकर के द्वारा इसको प्राप्त किया गया। It was ten line inscription, ये दस लाइन का है। Main purpose was to dis describe about Shiv temple and a water kund in the Jhalrapatan and some other donations. ये इसमें मेन पर्पस है कि एक शिव टेम्पल बनाया गया है और एक कुंड बनाया गया है और इसका पूरा जो दान वगैरह है इसका डिस्क्रिप्शन इस अभिलेख में मिलता है। The temple is made by a Patel of Tailak dynasty. किसी पटेल व्यक्ति ने जिसका सरनेम है पटेल, वो तैलक डायनेस्टी का अपने आप को बता रहा है उस अभिलेख में और उसने इस टेम्पल को बनाया है। In the last line about goddess Lakshmi and they his her blessings were described. आखिरी लाइन में भगवान मा, माता लक्ष्मी और उसके आशीर्वाद की पुष्टि उसमें होती है। With the name of Udayaditya two Parmar signs were Parmar signs were also given. इसमें जो है udayaditya के नाम के साथ साथ जो सिंबल होते हैं, साइंस का मतलब या सिंबल से परमार सिंबल भी उसमें उपस्थित है। Next is Shergarh inscription. It is found in the Shergarh Kota Rajasthan and Altekar has given the detail of this inscription. It was engraved on a Lakshmi Narayan temple. देखिए ये कोटा में स्थित शेरगढ़ नामक जगह से प्राप्त हुआ है जिसे अल्तेकर ने पहली बार पढ़ा और ये लक्ष्मी नारायण मंदिर में लगाया गया था। It is a good it is in good condition. ये अच्छी स्थिति में, राइटिंग भी बहुत अच्छी है। चौबीस लाइन का ये inscription है। डायनिक dynasty of donator is given, जो दान करता उसकी पूरी वंशावली दी हुई है। Although this temple was not in existence, but a reference is given in another inscription. ये लक्ष्मी नारायण का टेम्पल जो है वो एग्जिस्टेंस में बाद में नहीं मिला। संभवतः शेरगढ़ जो है शेरशाह सूरी ने अपने नाम पे बाद में चेंज किया था, तो ऐसा कहा जाता है कि उसने इन मंदिरों को ध्वस्त कर दिया होगा, लेकिन अन्य inscription में यहाँ पर एक लक्ष्मी नारायण मंदिर के भी होने की पुष्टि होती है। Next and the last is tenth Mahakal temple Nagbandh inscription. ये महाकाल मंदिर का, उज्जैन महाकाल मंदिर का नागबंध अभिलेख कहलाता है। This is also very important like Udaipur Prashasti. ये दोनों अभिलेख udayaditya के सबसे महत्वपूर्ण हैं। It is given in Mahakal temple and K N Shastri given the detail. Mahakal मंदिर में ये लगा है, के एन शास्त्री ने इसका पूरा वर्णन किया है। It is in two part, one is in the first floor and another is in a गर्भगृह। ये दो भागों में है, पहला तो ऊपर के फ्लोर पे लगा हुआ है और दूसरा जो है गर्भगृह में लगा हुआ है। This inscription gave the detail of Udayaditya as well as Naravarman like The next ruler. ये अभिलेख हमको udayaditya के साथ साथ नरवर्मन के बारे में भी बताता है। The detail of dynasty till Naravarman is given in this inscription. पूरे डायनेस्टी का परिचय इसमें नरवर्मन तक मिलता है। Perhaps Naravarman himself wrote this inscription. संभवतया नरवर्मन ने इस inscription को लिखा होगा। उसमें वह स्वयं को सुकवि भी कहता हुआ दिख रहा है और एक अन्य अभिलेख भी चूँकि इसने रचा है इसलिए ऐसी संभावना व्यक्त की जाती है। Nagbandh is also given in inscription. Aksharmala is given with the Nagbandh. Nagbandh का मतलब होता है नाग जो एक दूसरे पे लिपटे हुए नागों का एक चित्र है जो परमार अभिलेखों में हमें एक दो जगह दिखने को मिलता है। और इसके साथ ही पूरी अक्षरमाला जो है संस्कृत की और उसका कैसा वर्णन है वो भी उसी नागबंध के साथ में इस अभिलेख में उत्कीर्णित है। It is very important the grammar for the grammar also. Hence above all the major inscription. So ये जितने भी inscription हम लोगों ने पढ़े, ये udayaditya के मेजर inscription है, मुख्य inscription है जिनको कि हम लोगों को इसमें डिटेल पढ़ना है। तो ये, ये जो है इतना सफिशिएंट है बच्चों, इससे ज़्यादा लिखने की इसमें कोई आवश्यकता नहीं। Thank you for the lecture.